Dear friends, I Dr. Sachin Goswami welcome you on my YouTube channel Dr. Sachin Goswami's English classes. दोस्तों आज हम बात करेंगे BA MA English exam में अच्छे अंक कैसे प्राप्त करें। जनरली क्या होता है, बच्चे ये कहते हैं कि हम बहुत अच्छा पेपर देकर आए लेकिन फिर भी हमारे marks up to the expectations नहीं आ पाए। ऐसा क्यों होता है? क्या वो कारण है कि जिसकी वजह से आप अच्छे अंक नहीं ला पाते हैं, और वो क्या पॉइंट्स हैं जिनकी वजह से आप अच्छे अंक गेन कर पाएंगे? तो अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए आपको जो मैं पॉइंट्स बताने जा रहा हूं उन पर वर्क करना होगा दोस्तों। अगर जो आपने उन पर वर्क कर लिया तो मैं कहता हूं आप 60 प्लस 70, 80, 90 तक भी आप मार्क्स लेकर आ सकते हैं। तो जानते हैं उन पॉइंट्स को कि कौन-कौन से वो पॉइंट्स हैं जिन पर आपको कार्य करने की ज़रूरत है। जब आप एग्जाम दें तो इन पॉइंट्स पर आपको विशेष ध्यान देना है, तभी आप अच्छे अंक ला पाएंगे, अन्यथा आपको फिर वही दिक्कत आएगी कि आपके अंक अच्छे नहीं आ पाएंगे। तो देखते हैं वो पॉइंट्स कौन-कौन से हैं। सबसे पहली बात, जब आप किसी शॉर्ट आंसर दे रहे हैं, शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर आप दे रहे हैं, so short answer must be given in points. तो जो शॉर्ट आंसर है ये आपका पॉइंट्स में दिया जाना चाहिए। जनरली क्या होता है कि आपने देखा होगा कि मॉडल पेपर्स, नोट्स, गाइड्स, वहाँ पर पैराग्राफ बेस्ड आंसर होता है, शॉर्ट आंसर। लेकिन आप उसको अवॉइड करने की कोशिश करें, आप कोशिश करें कि आपका आंसर पॉइंट्स में दिया जाए। तो इसको पॉइंट्स में देने की कोशिश करें। जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है उसका आंसर पॉइंट्स में होना चाहिए। दूसरी बात, critical comments must be added. Critical comments सबसे बड़ा मुद्दा होता है दोस्तों। क्रिटिकल कमेंट्स आपको ज़रूर डालने चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे क्योंकि आप बीए अगर जो फर्स्ट ईयर में हैं तो आपको थोड़ा सा ये डाउट होगा कि भाई ये क्रिटिकल पॉइंट्स होते क्या हैं। तो दोस्तों ये भी मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ क्रिटिकल पॉइंट्स होते क्या हैं, और क्रिटिकल पॉइंट्स का बहुत बहुत बड़ा रोल रहता है एग्जाम में अच्छे नंबर लाने का, क्योंकि डायरेक्टली आप जो भी आपकी कॉपी चेक कर रहे हैं उनके माइंड पर एक इंप्रेशन क्रिएट करते हैं। जब आप क्रिटिकल पॉइंट्स जानते हैं, अपनी नॉलेज को भी शो करते हैं वहाँ पर क्रिटिकल पॉइंट्स डालकर। फॉर एग्जाम्पल इसमें क्या है, दो तरह के क्रिटिकल सोर्सेज होते हैं। Number one primary sources and the second is secondary sources. अब हमें यह जानना होगा कि ये प्राइमरी सोर्सेज क्या हैं और सेकेंडरी सोर्सेज क्या हैं और कैसे हम इनके कमेंट्स और रिमार्क्स ले सकते हैं। जैसे मान के चलिए आपका शॉर्ट स्टोरी या किसी भी कहानी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है और उस क्वेश्चन पे आप क्रिटिकल कमेंट देना चाहते हैं, तो दोस्तों क्या करें, जो एग्जैक्टली लाइंस यूज़ की गई हैं राइटर के द्वारा चैप्टर में, उन लाइंस को आप ज्यों का त्यों लिख दें। बीच में उन लाइन को ज्यों का त्यों लिख दें। कोई भी चैप्टर से 2, 4, 5 जितनी लाइंस आप याद कर सकते हो उतनी लाइंस याद कर लें, और जो उस क्वेश्चन से रिलेट करती हो वो लाइन आपको याद करनी है, और वहाँ पर उन लाइन को आपको इन्वर्टेड कॉमास में बंद करके ब्लैक पेन से आपको वो लिखना है या फिर उसको हाईलाइट कर देना है आपको।
That is entirely your choice कि आप किस तरह से करते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि ब्लैक पेन से अंडरलाइन कर देना, जो भी प्राइमरी सोर्सेज आप ले रहे हैं, मतलब एक्चुअल टेक्स्ट की लाइन ले रहे हैं, और ये लेना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर जो आपको अच्छे अंक चाहिए तो कोई भी, चाहे पोइट्री में हो, चाहे शॉर्ट स्टोरी में हो, चाहे ड्रामा में हो, कहीं भी, चाहे फिक्शन ही क्यों ना हो, अब जो एग्जैक्ट लाइन राइटर ने यूज़ की है ना, उन लाइन को यूज़ करें, उन लाइन्स का यूज़ ज़रूर करें और उन लाइन्स को आप ब्लैक पेन से लिखें, और इससे क्या होगा कि आप एक अच्छा आंसर दे पाएंगे और आपका क्रिटिकल रिमार्क में काउंट होगा। Second thing is the secondary source. दूसरी बात आती है सेकेंडरी सोर्स। अब ये सेकेंडरी सोर्स क्या होती है? जैसे कोई राइटर है, किसी राइटर के बारे में दूसरे लेखक की या किसी आलोचक की क्या राय है, उसने उसके बारे में क्या कहा है, वो चीज़, या फिर उस चैप्टर के बारे में कौन क्या कहता है, वो आप वहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। उस चैप्टर के बारे में आपने कोई सोशल मीडिया पर आपने कोई कॉट देखा, कोई थॉट देखा, या फिर कोई ब्लॉग में आपने देखा, तो आप उसको भी वहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। आपने किसी मैगजीन में उसके बारे में पढ़ा हो तो वहाँ पर उसको भी आप रिमार्क कर सकते हैं। किसी न्यूज़पेपर में उससे रिलेटेड कोई बात आई हो तो उसको भी आप रिमार्क कर सकते हैं। तो सेकेंडरी सोर्सेज में आप मतलब जो एक्चुअल टेक्स्ट में नहीं है बट किसी ने उसके बारे में अपने व्यूज़ रखे हैं, अपने विचार रखे हैं, तो वो क्रिटिकल व्यूज़ आप वहाँ पर दे सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप इसमें इतना ही नहीं होता कि हम क्रिटिकल सोर्सेज जो पब्लिश्ड हैं वही देते हैं। आपके जो क्लास, जो आपने लेक्चर्स अटेंड करें, आपकी क्लास में जो लेक्चर्स दिए गए हैं और उसमें आपके जो प्रोफेसर सर हैं या मैम हैं, उन्होंने जो लेक्चर आपको दिए हैं उनमें कोई स्पेशल पॉइंट उन्होंने बताया है तो आप उसको भी आप लिख सकते हैं कि according to professor this one and that one, जो भी, तो उनके शब्दों में भी आप उस चीज़ को दे सकते हैं। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है सेकेंडरी सोर्सेज में आप किस तरह से आप देंगे। सेकेंडरी सोर्सेज में आपके क्रिटिकल व्यूज़ आएंगे, अलग-अलग जो क्रिटिकल बंदे हैं उनके अलग-अलग व्यूज़ आपको यहाँ पर देने हैं और अलग-अलग सोर्सेज से आपको व्यूज़ देने हैं। इससे क्या होता है, इससे एक इफेक्टिव आंसर आपका तैयार हो जाता है, बहुत अच्छा आंसर होता है। और एक मैं कहता हूँ एक शॉर्ट क्वेश्चन है, एक शॉर्ट क्वेश्चन में आपने एक टेक्स्ट से कमेंट दे दिया, एक क्रिटिकल कमेंट दे दिया, तो इससे आपके जो नंबर है ना वो बहुत अच्छे आने के चांसेस रहते हैं। Third point, neat and clean handwriting. आपकी हैंडराइटिंग पर भी आपको ध्यान रखना है। क्या होता है कि जब हम ज़्यादा जल्दी लिखते हैं, क्योंकि हमें कम टाइम में ज़्यादा वर्क करना होता है, तो उस समय क्या होता है कि हैंडराइटिंग जो है ना थोड़ी सी ख़राब होने लगती है। तो उस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना कि हैंडराइटिंग आपकी बैलेंस में चले और ऐसा ना हो कि बहुत गंदी हैंडराइटिंग आप लिख रहे हैं, क्योंकि आप इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट्स हैं तो you are suppose to write neat and clean. Next है mistakes and over writing must be avoided. आपकी जो कॉपी है, जैसे कि मैंने अभी बताया था, नीट एंड क्लीन हैंडराइटिंग के साथ साथ उसमें मिस्टेक, मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए, ओवर कटिंग नहीं होनी चाहिए। कोई भी शब्द अगर जो इनकेस आपको कट भी करना पड़ रहा है ना, तो फ्लूइड तो मैं कहता हूँ आप यूज़ ना करें, बट कोई भी शब्द आपको यूज़ करना गलत हो गया है तो उस पर एक हल्की सी लाइन बस क्रॉस कर दें। ये पूरा उसको जो ब्लू ब्लू सा कर देते हैं ना, ब्लैक सा कर देते हैं, वो आप बिल्कुल भी ना करें और कोशिश करें कि मिस्टेक हो ही ना।
इस तरह की मिस्टेक को अवॉइड करें, क्योंकि ये बचकाना मिस्टेक होती है और इससे क्या होता है कि इससे जब आपकी कॉपी चेक होती है तो टीचर के दिमाग में जो है ना एक इरिटेशन क्रिएट होती है और ये अच्छा नहीं होता, आपका जो इंप्रेशन है वो बहुत ज़्यादा डाउन हो जाता है और नंबर भी उसी तरह से नीचे चले जाते हैं। नेक्स्ट है long answer must be based on headings and sub headings and headings must carry important points. जो लॉन्ग आंसर आप देते हैं, लॉन्ग आंसर्स में हेडिंग्स होनी चाहिए, हेडिंग्स में और सब हेडिंग्स भी होनी चाहिए। जो आपने हेडिंग्स बनाई हैं उस हेडिंग की भी सब हेडिंग्स आप बनाइए और सब हेडिंग्स में भी दोस्तों पॉइंट्स लिख दीजिए। जैसे आपने शॉर्ट क्वेश्चन में पॉइंट्स दिए थे ना, उसी तरह से हेडिंग को भी पैराग्राफ ना करके हेडिंग के अंदर जो सब हेडिंग बनाई है उसमें भी आप पॉइंट्स बना दीजिए। और जब आप पॉइंट्स में अपनी बातों को लिखेंगे तो उससे क्या होता है, एक तो आसानी से पढ़ा जाता है, जो आपकी कॉपी चेक करेंगे वो आसानी से उसको पढ़ लेंगे। और दूसरी चीज़, आप पॉइंट टू पॉइंट बातें कर रहे हैं, आप ज़्यादा बकवास नहीं कर रहे हैं, तो उससे क्या होता है, एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट होता है और आपके अच्छे मार्क्स आने के चांसेस बने रहते हैं। तो आपको इस तरह से आपको करना है। लॉन्ग आंसर जो है वो आपकी हेडिंग्स होनी चाहिए, उसमें सब हेडिंग्स होनी चाहिए और पॉइंट टू पॉइंट्स होनी चाहिए। और दोस्तों इसमें भी आपको ध्यान रखना है, लॉन्ग आंसर्स में भी आपके दोनों सोर्सेज से क्रिटिकल कमेंट्स होने चाहिए, प्राइमरी सोर्सेज से भी और सेकेंडरी सोर्सेज से भी। प्राइमरी के भी आप उसमें कमेंट ऐड करें और सेकेंडरी सोर्सेज के भी आप उसमें कमेंट ऐड करें, तो इससे क्या होगा, इससे आप अच्छे नंबर ला पाएंगे अगर तो आप ऐसा करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है, any sort of religious, political और any other sign should not be made on your exam copy. Generally क्या होता है, बच्चे क्या करते हैं, बड़े तो हो गए बच्चे की B.A. और M.A. में आ गए, लेकिन अभी भी हरकत वही बचकाना हरकत है। तो उसमें क्या करते हैं, कॉपी आपके पास आती है, पहले तो आप कॉपी को माथे से लगाते हैं, चूमते हैं और उस पर जो है ना जैसे ही आप स्टार्ट करने को होते हैं उस पर आप ओम का निशान बना देते हैं या अल्लाह लिख देते हैं या फिर कुछ भी कर देते हैं, क्रॉस का निशान बना देते हैं। दोस्तों इन चीज़ों को अवॉइड कीजिए, बिल्कुल मत कीजिए, ये गलत है। इससे क्या हो सकता है कि इससे हो सकता है कि आप जो है आप जो है विदल्ट हो जाए और आपकी जो कॉपी भी चेक ना हो। तो इस चीज़ को आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि आपको किसी भी प्रकार का कोई पॉलिटिकल साइन, कोई रिलीजियस साइन, किसी भी तरह का कोई निशान नहीं बनाना है, क्योंकि उसमें साफ-साफ मेंशन होता है किसी भी तरह का जो निशान होता है ना, ये एग्जाम में जो है ना ये सही नहीं होता है। Next point, if required answer must be connected with your personal और सोशल एक्सपीरियंसेस। आपको लगता है कि ये क्वेश्चन जो है ये इस तरह का है, ये सोशल लाइफ को कनेक्ट कर रहा है आपकी, या आपकी पर्सनल लाइफ को कनेक्ट कर रहा है और आपकी लाइफ में भी कुछ ऐसा ही अनुभव हुआ है, तो आप क्या कर सकते हैं, एक छोटा सा उदाहरण उससे कनेक्ट करके आप उसे वहां पर ऐड कर सकते हैं, उसे दे सकते हैं। इससे क्या होता है, ये आपको एज ए क्रिटिकल थिंकर के रूप में, क्रिटिकल प्रेजेंट आप कर रहे हैं अपनी बात को, उस रूप में भी आपको दर्शाता है। तो आप इस तरह से भी यहाँ पर अपने क्रिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू भी रख सकते हैं। तो इससे क्या होता है, इससे आपकी लॉजिकल पावर निकलकर सामने आती है, तो वो भी आप इस तरह से भी दोस्तों कर सकते हैं।
Next point, use your own logics and language while answering the question. जब आप क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं तो खुद के अपने लॉजिक होने चाहिए, अपनी भाषा होनी चाहिए, ठीक है ना। Do not use same to same language as given in given in notes, sample papers, model papers and guides etcetera. जो आपके नोट्स में भाषा होती है या सैंपल पेपर्स में लैंग्वेज होती है या मॉडल पेपर्स में लैंग्वेज होती है, गाइड्स में लैंग्वेज होती है, उस लैंग्वेज का यूज़ ना करें दोस्तों, सेम टू सेम यूज़ ना करें उस लैंग्वेज का, ठीक है, क्योंकि आपकी लैंग्वेज में, प्रोफेसर्स की लैंग्वेज में, राइटर्स की लैंग्वेज का स्टैंडर्ड थोड़ा सा मेंटेन आपको करके चलना है, क्योंकि वो पता चल जाता है कि बच्चे ने कैसे किया है, रट के करा है या अपने आप बनाया है। तो ध्यान रखना, हमेशा नंबर जो मिलेंगे आपको वो आपकी लैंग्वेज पे ज़्यादा मिलेंगे, ना कि रटे रटाई पे अच्छे मिलेंगे। तो ये चीज़ ध्यान रखना। लेकिन लैंग्वेज में ग्रामेटिकल मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए, लॉजिकली आपकी जो बात है वो लॉजिकली होनी चाहिए, और मैंने पीछे बताया पॉइंट टू पॉइंट होनी चाहिए, उसमें क्रिटिकल पॉइंट्स दे सकते हैं आप, प्राइमरी भी और सेकेंडरी भी। और किसी भी तरह की आप कॉपी करने की कोशिश ना करें, मतलब कि आपने सेम टू सेम नोट्स या मॉडल पेपर वाला वो कॉपी कर दिया, वो आपके लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। इससे क्या होता है, जनरली आपने देखो ऐसा याद करा, आपके जो क्लास के अन्य स्टूडेंट्स हैं उन्होंने भी उसी नोट्स से या गाइड से याद कर लिया, क्या सिमिलर हो जाता है। फिर जब आपकी कॉपी चेक होती है तो जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है ना हम लोगों का, वो ये होता है कि भाई ये तो बंदा इसने तो याद करके फिर रट्टा मार के लिखा है, कोई अपनी खुद की थिंकिंग नहीं है, खुद की पावर नहीं है, तो वो चीज़ गलत रहती है। तो उस चीज़ को आपको अवॉइड करना है दोस्तों, वो आपको नहीं करना। Next, do not create the condition of examinophobia. Generally क्या होता है, हम एक हवा बना लेते हैं, एग्जामिनोफोबिया, एग्जाम का फोबिया, एग्जाम का डर, एग्जाम का बुखार। अरे भाई वो मत क्रिएट करो अपने ऊपर, किसी भी तरह का एग्जाम का बुखार अपने ऊपर मत लेकर आओ, किसी भी तरह का प्रेशर मत लो, रिलैक्स्ड रहो, काम डाउन रहो, बिल्कुल कूल माइंडेड रहो, और अपने जैसे आप याद करते हैं ना वैसे याद करो, ठीक है ना। जरा सा भी फोबिया लाने की जरूरत नहीं, क्योंकि फोबिया लाओगे तो डर बैठेगा, और डर बैठेगा तो भाई फिर जो है ना एग्जाम अच्छा नहीं जाने वाला आपका। ये माउंटेन ड्यू का ऐड नहीं है कि डर के आगे जीत है, यहाँ पर जीत नहीं आएगी अगर जो आप इस तरह का फोबिया क्रिएट करेंगे। तो फोबिया को आपको अवॉइड करना है, इस फोबिया को नहीं लाना। एग्जाम के फोबिया की तो कोई बात ही नहीं है दोस्तों, बिल्कुल नहीं डरना, बिल्कुल ढंग से स्टडी करो, बिल्कुल प्यार से पढ़ो और अपनी इन किताबों से, अपने इन क्वेश्चन से मोहब्बत करो, लगाव रखो। देखो दोस्तों, जिस चीज़ से हम लगाव रखते हैं ना, एक हमारा अटैचमेंट होता है, वो चीज़ हमें बिल्कुल दिल के करीब हो जाती है, वो चीज़ जल्दी याद करते हैं। एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ दोस्तों कि अगर जो मैं आज आपसे पूछूँ कि बचपन की मुझे कोई कविता सुनाओ, तो आप एकदम बहुत सारी कविता सुना दोगे। आप जॉनी जॉनी यस पापा सुना दोगे, आप ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार सुना दोगे, आप मछली रेल की रानी है जीवन उसका पानी है सुना दोगे। इतनी सारी कविताएं, कितना वर्ष बीत गए, बहुत सारे साल बीत गए, लेकिन आज भी वो कविताएं आपको याद है। क्यों?
क्योंकि आपने उन कविताओं को दिल से याद किया था, आपने उन कविताओं को मन से याद किया था, आपको उन कविताओं से मोहब्बत हो गई थी। तो दोस्तों करना कुछ और नहीं है, आपको मोहब्बत करनी है। और मोहब्बत ये कपल वाली मोहब्बत नहीं है कि अब आप सोचो कि मोहब्बत करनी है भाई पेयर बनाए अपने, नहीं नहीं नहीं, आपको क्या करना है, इन किताबों से मोहब्बत करनी है, आपको इन क्वेश्चन से मोहब्बत करनी है, आपको एक लगाव हो जाना चाहिए, एक अटैचमेंट हो जाना चाहिए अपने वर्क से। और जिस दिन आपको ये अटैचमेंट हो गया ना, तो आपको कोई ताकत नहीं है जो आपको हरा सके, कोई ताकत नहीं है जो आपको सफलता पाने से रोक सके। तो दोस्तों मोहब्बत करनी चालू कर दो, लेकिन किससे? किताबों से। किससे? प्रश्न से, अपने क्वेश्चन से, ठीक है। जो भी आपकी वर्क है, जो आपका कंटेंट है, उससे लगाव रखो, तो आप जो है ना किसी भी तरह का फोबिया आपके ऊपर हावी नहीं होगा और आप एग्जाम में अच्छे नंबर लेकर जरूर आएंगे। Next, be optimistic and full of confidence but not over confident. आप आशावादी बने, आगे की तरफ सोचें, पॉजिटिव सोचें, I can, कि मैं कर सकता हूं। ये मत लाएं दिमाग में, नहीं ये मेरे बस की नहीं है, I can't do this, मैं ये नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कर सकता। आपको ये दिमाग से बिल्कुल निकाल देना होगा कि आप नहीं कर सकते। दोस्तों आप कर सकते हैं, बहुत आसानी से कर सकते हैं। कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है इस दुनिया में जो इंसान ना कर सके। तो ये तो कुछ भी नहीं है, तो एग्जाम का फोबिया तो लाने की जरूरत ही नहीं है। आशावादी रहें, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट ना हो जाए। अगर जो आप ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएंगे, आप हो सकता है आपके अंदर एरोगेंस भी आ जाए और इसी वजह से आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पाएंगे। तो ओवर कॉन्फिडेंट ना रहें। दोस्तों मुझे यहाँ पर कुछ लाइंस याद आती हैं, चंद लाइन रॉबर्ट ब्राउनिंग ने अपनी पोएम प्रॉस्पिके में कही थी। प्रॉस्पिके का मतलब होता है एक्ट ऑफ लुकिंग फॉरवर्ड। उन्होंने उसमें लाइन कही थी, I was ever a fighter so one fight more, the best and the last. मैं हमेशा से एक योद्धा रहा था और एक युद्ध और लड़ूंगा और ये युद्ध मेरी जिंदगी का सर्वश्रेष्ठ और आखिरी युद्ध होगा। तो दोस्तों जब भी आप कुछ काम करने के लिए जाएं तो आपका भी यही पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, यही पोटेंशियल होना चाहिए कि I was ever a fighter, कि मैं हमेशा से एक योद्धा रहा हूं और मैं एक युद्ध और लड़ूंगा और ये ज-, ये युद्ध मेरी ज़िंदगी का सर्वश्रेष्ठ और आखिरी युद्ध होगा। और ये युद्ध कुछ और नहीं है दोस्तों, ये युद्ध है आपका ये एग्ज़ाम, ठीक है, जो आपके आने वाले हैं। तो इन एग्जामों से आपको लड़ना है, ठीक है ना। I was ever a fighter so one fight more, the best and the last. और अच्छे से लड़ना है, अच्छे से लड़ना मतलब अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से तैयारी करनी है और ऐसी तैयारी करनी है कि कभी हिम्मत ना हार सको आप और अच्छे नंबर ला सको। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए अच्छे लगे होंगे और आप इसी तरह से फॉलो करेंगे। अगर तो आप इनको फॉलो करते हैं तो श्योरली आप बहुत अच्छे मार्क्स गेन करने वाले हैं। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और मेरे जो कंटेंट जो मैंने आपके लिए डाले हुए हैं, ठीक है, जो लिटरेचर के हैं और या फिर ग्रामर फोनेटिक्स के हैं या फिर कॉम्पिटेटिव ग्रामर के हैं, वो भी आपको अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक नहीं किया है। मेरी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। Thank you very much. Yours Dr.SGoswamiclasses from National Institute Hapur.